Guru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj के पावन पवित्र चरणों का ध्यान रख के बोलना जी, Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सतगुरु माता जी का शुक्राना करते हुए दासी आप जी के चरणों में ये विचार रखने जा रही है। ये विचार एक सच्ची घटना पर आधारित विचार हैं कि जो हमें सतगुरु समझा रहे हैं उस शिक्षा को हम कितना जीवन में अपना रहे हैं। यह महात्मा ने मिसाल देकर, एग्जाम्पल देकर हमें दिखाया है। कहते हैं कि संत महात्मा जिन्हें हम कई बार साधारण गुरुसिख समझ बैठते हैं, अपनी गुरु भक्ति की ऐसी मिसालें कई बार पेश कर देते हैं कि हमें स्वयं के गुरुसिख या महापुरुष होने पर शर्म आने लगती है। ऐसी ही एक घटना का जिक्र दासी यहाँ इसलिए कर रही है कि हम सभी इस महात्मा से प्रेरणा ले पाएँ। घटना कुछ साल पहले गर्मियों की एक तपती दोपहर की है, जब कैथल में एक महापुरुष जो बिहार के रहने वाले बिहार के रहने वाले हैं, लेकिन वो कैथल में एक फैक्ट्री में काम करने के लिए आए हुए थे। कहते हैं कि वह कई सालों से कैथल में रह रहे थे और नित्य प्रति सत्संग भी किया करते थे। एक दिन भरी दोपहर में वह एक महात्मा की शॉप पर पहुँचे, जिन्हें वे जानते थे और कई बार सामान भी ले जाते थे। धन निरंकार करने के बाद ठंडा पानी पीकर इस महापुरुष ने अपनी जो दिल की बात थी, अपने जो दुख दर्द थे, इस महात्मा को सुनाते हुए इस शॉप वाले महापुरुषों से दो हज़ार रुपये की मांग की और कहा कि यदि रुपए की व्यवस्था ना हुई तो इनका बच्चा बिना इलाज रह जाएगा, इनका बच्चा बहुत ज़्यादा बीमार है। पूरी बात सुनकर दुकान वाले महापुरुषों का मन दया से भर गया, मगर जब दो हज़ार रुपये देने की बात आई तो वे सोच में पड़ गए और मन ही मन अरदास करने लगे कि सतगुरु तो कोई रास्ता निकाल सकता है, और सतगुरु तो जैसे तैयार ही बैठा था। कहते हैं कि संयोगवश कैथल के मुखी महात्मा वहां पहुंचे और दुकान वाले महापुरुषों ने मुखी महात्मा के चरणों पर धन निरंकार करके उनसे सहायता की प्रार्थना की। मुखी महात्मा जी ने उन्हें आशीर्वाद दिया कि आप जाओ, आपका काम शाम से पहले ही हो जाएगा।
सुनकर बिहार वाले महात्मा उठकर खुशी खुशी चले गए। कहते हैं कि इस दुकान से फैक्ट्री तक का रास्ता दो किलोमीटर का था और वो पैदल ही सिमरन करते हुए जा रहे थे। गर्मी ज़्यादा होने के कारण सड़क सुनसान थी, कोई भी सड़क पर नहीं था। लगभग एक किलोमीटर पहुंचने पर उन्हें सड़क के बीचों बीच एक लाल रंग का बैग दिखाई दिया। उन्होंने उसे उठाया और आसपास दूर दूर तक नज़र दौड़ाई, मगर वहाँ कोई नहीं था। कुछ देर इंतज़ार करने के बाद उन्होंने बैग खोला तो उसमें दो लाख रुपए देखे। महापुरुष को इतना रुपया देखकर महापुरुष एकदम से घबरा गए, कांप गए और उन्होंने मन ही मन सिमरन किया कि हे सच्चे पातशाह, हे निरंकार प्रभु परमात्मा, यह रुपया किसी का गिर गया है और वह अवश्य ही इस कारण बहुत परेशान हो रहा होगा, इसलिए आप जी कृपा करो यह रुपया उस इंसान तक पहुंच जाए जिसका ये रुपया है। और वे महात्मा वहीं पर ही बैठ गए, बिहार वाले महात्मा वहीं पर ही बैठ गए। दो तीन घंटे बीतने के बाद उन्हें एक बाइक पर दो सिख सज्जन आते दिखाई दिए जो इधर उधर बड़ी ध्यान से देख रहे थे। जब वे इन महापुरुषों के पास से गुजरे तो वे रुक गए और बोले कि क्या आपने कोई लाल रंग का बैग देखा है? बिहार वाले महात्मा बोले, मगर उसमें क्या था? वे बोले, उसमें दो लाख रुपए सौ सौ रुपए की गड्डियों के रूप में थे, गठियों के रूप में थे। महापुरुष ने उन्हें झाड़ियों के पीछे छिपाया बैग दिखाया और पूछा कि क्या यही वो बैग था? बैग देखकर वे सज्जन बहुत ही खुश हुए और उन्होंने नोट गिने नोट गिनने नोट गिने नोट उनके पूरे थे, रुपए पूरे थे। बैग देने वाले की हालत और ईमानदारी देखकर वे इतने इम्प्रेस हुए कि उन्होंने बीस हजार रुपये उन्हें देने के लिए बहुत बार आग्रह किया, मगर महापुरुषों ने वो रुपए लेने से मना कर दिया। आखिर एक घंटा विनती करने के बाद महापुरुष ने केवल दो हजार रुपये इस शर्त पर लिए कि वे तीन महीने बाद यह उधार चुका देंगे, क्योंकि इस समय उन्हें दो हजार रुपयों की सख्त ज़रूरत है। उन सज्जन महात्माओं ने कहा कि आप दो लाख भी दो लाख रुपए भी रख सकते थे, आपने बीस हजार भी नहीं लिए।
और दो हज़ार लिए हैं, तो वो भी आपने उधार लिए हैं, आखिर ऐसा क्या हुआ है? उस महात्मा ने बताया कि मेरा बेटा बहुत ज़्यादा बीमार है और मैंने उसका इलाज करवाना है, मेरे पास दो हज़ार रुपये की कमी रह गई है, इसलिए अगर दो हज़ार रुपये नहीं मुझे मिले तो मेरे बेटे का इलाज बीच में ही रुक जाएगा। तो इस तरह वो सज्जन उसको, उस महापुरुष को दो हज़ार रुपये दे गए। लेकिन यहाँ पर भी उस महापुरुष ने कोई ये नहीं कहा कि मैंने आपका ये जो बैग लुटाया है उसके लिए मैं ये इनाम ले रहा हूँ, नहीं। फिर भी वो महापुरुष बिहार वाले कह रहे हैं कि मैं आपका ये उधार तीन महीने बाद चुकता कर दूंगा। हाँ, संगत जी, उस महात्मा के विश्वास और सतगुरु की कृपा से रोम रोम हमारा सतगुरु सच्चे पातशाह का शुक्रगुजार करता है कि सच्चे पातशाह हमें आप जी ने ऐसे संतों महात्माओं का संग दिया है, ऐसे संतों महात्माओं से हमें यही प्रेरणा मिलती है कि जिस तरह हमें सतगुरु समझा रहे हैं कि हमने ईमानदारी से रहना है, तो इस महापुरुष ने यहाँ पर सतगुरु की शिक्षा को अपने जीवन में अपनाया है, कर्म रूप में करके दिखाया है। तो सच्चे पातशाह हम भी इसी तरह आप जी जैसा चाहते हो हम भी ऐसे ही कर्म करते जाएं। करते हैं भला सबका इंसान जो दुनिया में, घर घर पूजे जाते इंसान वो दुनिया में। ये खलकत सारी तो खालिक ने बनाई है, जब जाना खालिक को तो समझ में आई है। कहते हैं कि जब इस खालिक को जाना, इस निरंकार को जाना, तभी समझ में आया कि हमने सबका भला करना है, ईमानदारी से रहना है, किसी के साथ धोखा नहीं करना, झूठ नहीं बोलना। जब इसका सहारा ले लेते हैं तो ये अपने आप हमारे सारे काम करता चला जाता है। जिसनू इसदा होए सहारा, कम नहीं उसदा अड़ सकदा। आद ब्याद उपाद चो कोई रोग नी सावें खड़ सकदा। कारज उसदे रास करन लई आके विच खलो जांदा ए। पल विच अपने भगत दे आपे सारे तोणे तो जांदा ए। जिसदा जग विच कोई ना होवे उसदा मददगार है ए। कहे अवतार जो अंग संग वसदा, साथी बस ए निरंकार है। ये हमारा सच्चा साथी है जो हमारे सारे काम करके भी कभी एहसान नहीं जतलाता कि मैंने ये काम आपका किया है। ऐसा हमें सतगुरु सहारा मिला है।
जिस तरह सच्चे पातशाह आप जी हमें मिले हो, इसी तरह हमें अपने चरणों से जोड़ के रखना। जिस तरह आप जी ने हमें चुना है, इसी तरह हमें अपने चरणों से लगाए रखना। हम तो आप जी के बच्चे निमाणे हैं, हम तो आप जी के गुरसिख निमाणे हैं। चरणों से लगाया है, चरणों से लगाए रखना। हम आप जी के निमाणे बच्चे हैं। इसी तरह की एक और घटना भी दासी आप जी के चरणों में रखेगी। ये भी कैथल वाले महापुरुषों ने ही, डॉक्टर प्रद्युमन भल्ला जी ने ही लिखी है ये पत्रिका में। उन्होंने बताया है कि हरियाणा का हरियाणा भिवानी में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की हजूरी में समागम हो रहा था। तो कहते हैं कि तीन परिवार एक ही गाड़ी से बाबा जी के दर्शन करने वे समागम का आनंद लेने के लिए भिवानी समागम में पहुँचे। दूसरे दिन गुरु वंदना के बाद जब तीनों परिवार खुशी खुशी घर लौटने लगे तो रात के ग्यारह बज चुके थे और वे भिवानी से तीस किलोमीटर दूर आ चुके थे कि अचानक एक महात्मा का मोबाइल बजा। समागम मैदान से किसी बहन का फ़ोन था जो इन महापुरुषों को जानती थी। उस बहन ने विनती की कि महापुरुषों जी, हमारा एक रिश्तेदार ब्रह्मलीन हो गया है और उसका वहाँ पहुँचना बहुत ही ज़रूरी है, मगर प्रॉब्लम यह है कि वो बहन कहती है कि मेरे पति को जो विशेष ड्यूटी पर थे उन तक पहुँचने में समय लग सकता था, इसलिए बहन चाहती थी कि वो महापुरुष आकर उनके पति को ढूँढने वह उन्हें स्टेशन तक पहुँचाने की व्यवस्था करें ताकि वह जल्द से जल्द अपने ब्रह्मलीन हुए रिश्तेदार के घर में पहुँच जाए। महापुरुषों ने सारी बात तीनों परिवारों को बताई और पूछा कि क्या करना चाहिए। सभी ने कहा कि हमें दूर पहुंचना है, रात का समय है, समागम में तो अनेकों महात्मा हैं, कोई ना कोई इस बहन को सहायता कर देगा, कोई ना कोई व्यवस्था हो जाएगी, हम चले चलते हैं अपने घर की तरफ। मगर महात्मा ने गाड़ी वापस करवा ली। कहने लगे नहीं, उस बहन ने हमें फ़ोन किया है, इस समय उसे हमारी हेल्प की ज़रूरत है, तो हमने उस बहन की ऐसे समय में हमने हेल्प करनी है। उन्होंने गाड़ी वापस करवा ली और वो महात्मा उस बहन तक पहुँचे, उस बहन को हौसला दिया, उसे हिम्मत दी और उस बहन के पति को ढूंढा, दोनों को स्टेशन तक पहुंचाया और अरदास करते हुए उन्हें गाड़ी में बिठाकर उनसे विदा ली। इस सारे काम में इन महापुरुषों के दो घंटे लग गए। रास्ते में सभी ने पूछा कि आपने हमारी बात क्यों नहीं मानी? तो ये महात्मा ने कहा कि दास तो यह सोच रहा था कि कल आप में से भी कोई उस बहन की जगह हो सकता है। और जो सच्चा गुरसिख होता है, जिसके अंदर ये सतगुरु की शिक्षा बसी हुई होती है, वो हर एक की सहायता करता है। वो हर कहते हैं, sampuran hardev vani में भी शब्द है, भगत मदद करता है तो कहता दाता तेरी रहमत है, किसी के काम आ पाने की बख्शी तूने ताकत है। अगर किसी की हेल्प करता है तो सतगुरु के आगे यही अरदास करता है कि सच्चे पातशाह आप जी ने ये सेवा के काबिल हमें समझा तो आप जी ने ये सेवा दी है, हमें ये सेवा करने की आप जी ने ताकत दी है। तो महापुरुष कहने लगे कि उस बहन की जगह है अगर हम में से कोई होता और हमारी इस तरह कोई हेल्प ना करता तो हमारा क्या हाल होता। जिस समय भी जिसको किसी हेल्प की ज़रूरत होती है हमें उसकी हेल्प करनी चाहिए। जिस तरह उस बहन की हेल्प हुई, उस बहन के कितने आशीर्वाद निकले होंगे, कितनी उसकी दुआएं निकली होंगी और कितना उसका सतगुरु निरंकार पर विश्वास और पूर्ण हो गया होगा कि धन्य है ये गुरसिख, धन गुरु धन गुरु ते धन गुरसिख ने जो एक मिक हो जांदे ने, पांदे ने नाम अवतार जो अपना आप गवांदे ने। कहते कि धन्य ये गुरु है और धन्य गुरु के गुरसिख हैं जो सतगुरु की बात को मानकर एकमिक हो जाते हैं, जो सतगुरु और गुरसिखों में कोई भेद नहीं रखते, सतगुरु का रूप समझकर सभी के काम आते हैं और इस ज्ञान को जीते हैं। कहते हैं कि निरंकार को जानकर जो जन इस ज्ञान को जीता है, असली जीवन उसी का है। जीने का मतलब जो ज्ञान को कर्म में ढाल रहा है। इस तरह हमें सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने भी sampuran hardev vani के शब्द द्वारा समझाया है कि भगत मदद करता है तो कहता दाता तेरी रहमत है, सच्चे पातशाह तेरी रहमत से मुझे ये सेवा मिली है, तूने काम आ पाने की बख्शी मुझे ताकत है। सच्चे पातशाह आप जी ने ताकत बख्शी है, हमारे अंदर कोई ताकत नहीं है कि हम कोई सेवा कर सके, सत्संग कर सके, सिमरन पर बैठ सके, नहीं, सच्चे बादशाह आप जी की कृपा है और इसी तरह आप जी की कृपा बनी रहे। हम हर एक महापुरुष का आदर सत्कार करते चले जाएं। जिस समय भी जिसको सेवा की ज़रूरत है, हेल्प की ज़रूरत है, हम उसकी हेल्प करें। सारे काम छोड़कर पहले हम उस महात्मा की सेवा करें जो हमें सतगुरु ने दी है। हम अपने आप को बड़े ही भाग्यशाली समझते हैं कि सच्चे पातशाह ने हमें सेवा सिमरन सत्संग का मौका बख्शा हुआ है। कहते हैं कितने भाग्यशाली हैं हम जो सतगुरु के युग में, Satguru mata Sudiksha जी के युग में लिया है जन्म। जय पातशाह कहते हैं sampuran hardev avtar vani में शब्द भी है, मत गुरु दी जे मन वसे मन दा हनेरा दूर करे, मत गुरु दी जे मन वसे दिल नूं नूरो नूर करे। कर्मा मारे दुनिया ए पर समझे अदा तत नहीं, कहे अवतार पए ना पल्ले जेकर मस्तक नत नहीं। शहंशाह जी ने कहा है अगर गुरु की मत, अगर गुरु की शिक्षा को मन में बसा लेता है इंसान तो उसके मन का अंधकार दूर हो जाता है और उसका मन नूरो नूर हो जाता है। फिर वो हर किसी के काम आता है, हर एक की हेल्प करता है, ईमानदारी से जीवन यापन करता है, किसी का हक नहीं दबाता, किसी का, अ, किसी का हक नहीं लेता। वो अपनी दसा नवां दी किरत कमाई करके अपना और अपने परिवार का गुजारा करता है। कहते हैं कि, अ, कर्मा मारी दुनिया है पर समझे अदा तत नहीं। कहते हैं कि जिसको ये ज्ञान समझ नहीं आया है वो उनके पल्ले में कुछ भी नहीं गया है, तो वो इस तरह ही अपना जीवन गंवा रहे हैं। इसलिए सतगुरु की मत लेके अपने आप को जी अपना जीवन संवार लो, ऐसे हमें सतगुरु समझा रहे हैं। ऐसे प्यारे हमें सतगुरु मिले हैं, हम सतगुरु के बहुत ही शुक्रगुजार हैं। सच्चे पातशाह आप जी ने जिस तरह जोड़ा है हमें इसी तरह जोड़ के रखना। कहते हैं क्या भरोसा है जिंदगानी का, आदमी बुलबुला है पानी का। इस जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है, जिंदगी पर किसी का अधिकार नहीं चलता। यह जो जिंदगी मिली है इसमें क्या किया जाए। लोग प्राय आशाओं व इच्छाओं से इसे सजाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जिंदगी तो जीवन को संपूर्ण रूप में जीने का नाम है। कहते हैं सुबह होती है शाम होती है, जिंदगी यूं तमाम होती है। इसलिए जीवन की सच्चाई को जानना है कि किसके लिए हमें ये जन्म मिला है। जो संत महात्मा होते हैं, महापुरुष जिस मार्ग को अपना कर चलते हैं वो वही असली मार्ग होता है, क्योंकि वो तत्वदर्शी महापुरुषों के संपर्क में आकर जीवन के सार को जानकर आगे बढ़ते चले जाते हैं और वास्तविक जीवन जीते चले जाते हैं। यही सच्चे पातशाह के चरणों में अरदास है। हे सच्चे पातशाह, हम आप जी के एहसानों का बदला नहीं चुका सकते। आप जी ने जिस तरह हम पर ये कृपा की है, इसी तरह अपनी ये कृपा ताउम्र बनाए रखना, हम पर अपना मेहर भरा हाथ रखना, मेहर भरी नज़र रखना। सभी के भले की कामना करते हुए, सभी के सुखों की कामना करते हुए दासी सभी के चरणों में यही अरदास करेगी कि आप सभी सिमरन में साथ दें। इस निरंकार का एहसास करते हुए सभी सिमरन करें। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय।
निरंकारी राजमाता गुरुबचन अवतार की जय। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.